हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक और न्यू वीडियो के अंदर। और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो हमारे यूपी के अंदर Defence corridor बनने वाले हैं, उसी को लेकर हमारे पास अमर उजाला का ये एक आर्टिकल है, जिसके अंदर हमारा बताया गया है कि अलीगढ़ Defence corridor में उनतालीस कंपनियां करेंगी तैंतीस सौ करोड़ रुपए का निवेश, नौ हज़ार युवाओं को मिलेगा रोजगार। तो अलीगढ़ Defence corridor में ड्रोन से लेकर इलेक्ट्रिक वॉरफेयर सिस्टम और छोटे अस्त्र शस्त्रों का निर्माण होगा। यहाँ पर नौ हज़ार युवाओं को रोज़गार मिलेगा। अलीगढ़ Defence corridor की नब्बे हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन पर उनतालीस कंपनियां तैंतीस सौ करोड़ रुपए से अधिक का निवेश करने जा रही हैं, जिससे करीब नौ हज़ार युवाओं को रोज़गार मिलेगा। प्रदेश सरकार इस Defence corridor नोड को विकसित करने के लिए एक सौ बाईस करोड़ रुपए से अधिक खर्च करेगी और UP express industrial development authority यानी कि यूपी एडा के अनुसार अब तक उनतालीस कंपनियों ने यहाँ पर अपनी इकाइयाँ लगाने के लिए एमओयू साइन किए हैं। इसमें से तेईस कंपनियों को बासठ हेक्टेयर से अधिक भूमि आवंटित कर दी गई है। कई इकाइयों ने काम शुरू कर दिया है, तो जिससे अब तक पचपन सौ से अधिक लोगों को रोज़गार मिल चुका है और अब तक अलीगढ़ नोड में अट्ठारह सौ करोड़ से अधिक का निवेश भी हो चुका है। अंडला खैर में स्थापित हो रहे इस डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर नोड में ड्रोन, यूएवी, रक्षा उत्पादों में प्रयोग होने वाले घटक, इलेक्ट्रिक वॉरफेयर से जुड़े उपकरण और छोटे हथियारों का निर्माण हो सकेगा। अभी तक सैंतीस करोड़ रुपए से अधिक के कार्य पूर्ण हो चुके हैं और साठ इकसठ करोड़ रुपए से अधिक के कार्य निर्माणाधीन है। करीब चौदह करोड़ रुपए के कार्यों के लिए टेंडर प्रक्रिया चल रही है, जबकि भविष्य में दस करोड़ रुपए अतिरिक्त खर्च करने की योजना है। डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के अलीगढ़ नोड में प्रवेश करने वाली बड़ी कंपनियों में सैटेलाइट स्पेस पोर्ट का निर्माण करने वाली ऑटोमेटिक कंपनियां लिमिटेड भी शामिल हैं। एमिटेक की ओर से तीन सौ तीस करोड़ रुपए का निवेश हो रहा है। इसमें दो हेक्टेयर क्षेत्र में कार्य करना शुरू कर दिया है। इसके अलावा वेरीविन डिफेंस प्राइवेट लिमिटेड की ओर से पैंसठ करोड़ रुपए का निवेश किया जा रहा है। डेढ़ हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में स्थापित होने वाली ये कंपनी छोटे हथियारों का निर्माण करेगी। इस प्रकार नित्या क्रिएशंस इंडिया की ओर से बारह करोड़ रुपए की लागत से रक्षा उत्पादों से जुड़े घटकों का निर्माण किया जाएगा। इसके अलावा एंकर, मिलकोर और न्यू स्पेस जैसी कंपनियां भी अलीगढ़ नोड में रक्षा से जुड़े उत्पादों का उत्पादन करेंगी। तो ये थी दोस्तों हमारी छोटी सी खबर हमारे यूपी में बनने वाले Defence corridor को लेकर। उम्मीद करता हूँ आप सबको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होंगी। जैसे इसके बारे में कोई और अलग अपडेट आएगी जो भी इंपॉर्टेंट होगी तो मैं उसके ऊपर भी आप सबको एक वीडियो बना दूंगा। अगर आप सब देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करते जाइएगा। चलिए मिलता हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।